सवभाग्य और आनंद दोनों का विशय है कि मैं उस जगह पे आया हूँ जो नकेवल भारत पूरी दुनिया भर के लिए चेतना जागरूत करने की जगह हैं यही वो स्थान है जहां भारत की आकाक्स गंगा के सबसे तेजस्वी तारले स्वामी वीवेकानन ने जन्म लिया थी स्वामी जी ने अपनी अलपायायू के अंदर ही भारत का ज्यान भारत की संस्कूर्ती भारत के दर्शन को विश्व भर में दिग विजय कराने का काम किया था जब अमरिका के अंदर सर्वधर्म सम्मेलन हुआ उस वक्त स्वामी जी ने अपने एक ही व्याक्य से सनातन धर्म का विश्व बंदूत्व की व्याक्या को पूरी दुनिया को परिचित कराया था स्वामी जी वो सक्सियत थे जिनोंने आदूनिक्ता और आध्यात्म को जोडने का काम किया और पूरे देश का अहवान किया था कि पचास साल तक सब लोग अन्य देवी देवताओं को भूलकर भारत माता का आराधन करे तो यह देश जागरूत हो जाएगा और उसके ठीक पचास साल बाद भारत की आजादी मिली थी और मैं और मैं आज यहां आकर स्वामी जी के जन्मस्थान पर उनके पूर्खों के प और एक नई चेतना यहां से प्राप्त करकर मैं जा रहा हूं और मैं आज भी मानता हूं कि स्वामी जी के विचार उस वक जितने प्रासंगीक थे आज भी उतने ही प्रासंगीक है दुनिया को स्वामी जी के विचार की उस वक जितनी जरूरत थी उससे ज़्यादा जरूरत साईद आज है और मैं इस Thailand पवित्र स्थान पर इस्वर से यही प्रात्टना करता हैं कि हम सब को स्वामी जी के बताए हुए रास्ते पर चलने की आसिरवाद दे और चलने की प्रयेना दे और मेरा निश्चित मानना है कि ये मार्ग ही न केवल भारत समगरे विश्व की कल्यान का मार्ग हो सकता है धन्यवाद